नमस्ते दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गुजरात की फ़ेमस farsi puri की रेसिपी। इन पूरियों को आप एक बार घर पे बना लेंगे तो फिर कभी मार्केट से लाना पसंद नहीं करेंगे। ये इतनी खस्ता और टेस्टी बनती है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप मैदा लिया है, जिसमें स्वाद अनुसार नमक मिला रही हूँ। यहाँ मैंने एक टीस्पून जीरा लिया था, एक टीस्पून मैंने काली मिर्च ली थी और चौथाई चम्मच मैंने अजवाइन लिया था, जिन्हें मैंने कूट लिया था, वही मैंने यहाँ ऐड किया है। साथ ही इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाली है और थोड़ी सी हल्दी। इन सब सूखी चीज़ों को हम एक बार चला लेंगे और फिर अब इसमें हम डालेंगे मोइन। मैं यहाँ तीन टेबल स्पून घी का यूज़ कर रही हूँ। आप घी की जगह तेल का यूज़ भी कर सकते हैं। इस मोयन को इस आटे में अच्छे से हम मिला लेंगे। इसकी टेक्सचर एकदम परफेक्ट होना चाहिए। आप मुट्ठी बाँध कर देखेंगे तो आपको इसका टेक्सचर पता चलेगा, ये एकदम सही है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए हम इसका एक आटा लगाएंगे। आटा ना ज़्यादा सॉफ्ट हो ना ज़्यादा टाइट, इसी तरह का आटा हमें चाहिए। अब इसे ढककर हम साइड में 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट के बाद आटे को फिर से चेक कर लेते हैं। ये आटा अच्छे से सेट हो गया है। इसे एक बार फिर से हम चिकना कर लेंगे। आप चाहें तो छोटी-छोटी लोइयाँ बनाकर भी बेल सकते हैं पूड़ियाँ, आप चाहें तो बड़ी पूड़ी बनाकर फिर उसे कट भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक बड़ी पूड़ी बेलूँगी, फिर उसमें से मैं छोटी-छोटी पूड़ियाँ काटूँगी। आप चाहें तो कोई भी कटोरी हो, कुकी कटर हो, ग्लास हो, किसी से भी पूड़ी को काट सकते हैं। इसे हम बेल लेंगे। ना हमें इसे ज़्यादा पतला बेलना है ना ज़्यादा मोटा। किस तरह का हमें इसे बेलना है आप वीडियो में देख सकते हैं। मैंने यहाँ एक ग्लास यूज़ किया है, उसी से मैं इसको काट रही हूँ। इसी साइज़ की पूड़ियाँ हमें चाहिए। अब तेल में तलते वक्त हमारी पूड़ियाँ फूले ना, इसके लिए हम इसमें कुछ निशान करेंगे। फोक से मैं इसमें निशान कर रही हूँ, आप किसी चाकू से भी निशान कर सकते हैं। इसी तरह मैंने सारी पूड़ियाँ बेलकर तैयार कर ली हैं और दूसरी तरफ मैंने गैस पर तेल गरम करने के लिए रख दिया था। उसी गरम तेल में हम इन्हें तलेंगे। मीडियम हॉट ऑयल में हम इन पूड़ियों को तलेंगे। गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखनी है। चम्मच से हल्के हल्के हाथों से दबाते हुए हम इसे फ्राई करेंगे, जिससे ये खस्ता बनेगी। पूड़ियों को तलते वक्त बस एक बात ध्यान देनी होती है कि गैस की फ्लेम लो टू मीडियम ही रहे, तब ये अंदर से खस्ता बनेगी। अब इसी तरह मैंने सारी पूड़ियों को तला है। पलट पलट के हम दोनों तरफ से इन्हें फ्राई कर लेंगे। इनका कलर भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। ये हमारी पूड़ियाँ तलकर तैयार है। मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ। इसी तरह मैंने सारी पूड़ियों को तला है। हल्दी डालने से इसका कलर बहुत ही प्यारा आता है, आप देख सकते हैं। ये हमारी पूड़ियाँ तैयार हैं। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। कल फिर से मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।